ज्ञान सरोवर में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। और आज मैं अपनी लिखी हुई एक कहानी लेके आई हूँ, गॉडफादर, जो कि काफ़ी मोटिवेशनल है। तो चलिए मैं कहानी शुरू करती हूँ। प्रायः कमिश्नर नीरज कांत जी के चैम्बर के बाहर उनसे मिलने वालों की लाइन लगी रहती है। सबको उनसे कोई ना कोई काम रहता है। ऐसे में सर सर की आवाज़ जब उनके कानों में पड़ती है तो उनका मन अजीब सी अनुभूति में डूब जाता है। बात ही कुछ ऐसी थी। दरअसल आज से ठीक 20 साल पहले जब नीरज जी अपने छोटे से गाँव से मैट्रिक पास करके, यानी कि बोर्ड का एग्ज़ाम पास करके पटना आए थे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए तो उनका एकमात्र लक्ष्य था बड़ा अफसर बनकर अपने माता पिता का नाम रोशन करना। किंतु इस अनजान शहर में कोई अपना नहीं होने के कारण कितनी ही समस्या का सामना उनको करना पड़ता था। बहुत सारी ऐसी समस्याएँ थी जिनको सुलझाते सुलझाते कई बार वो खुद उलझ जाते थे। ऐसे में वो एक ऐसे गॉडफादर की तलाश में भी लगे हुए थे जो उनके कैरियर को सही दिशा देने में सहयोग करे, जिसकी छत्र छाया में वो खुद को सुरक्षित महसूस करे। उस वक्त नीरज जी के जीवन में ऐसे गॉडफादर की तलाश भी चलती रही और पढ़ाई लिखाई व प्रतियोगी परीक्षाओं का सिलसिला भी चलता रहा। यानी कि एक गॉडफादर की वो तलाश भी करते रहे जो उनके करियर को सेव देने में मदद करे और दूसरी तरफ़ दिन रात पढ़ाई और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी करते रहे। मेहनत रंग लाई और आज वो शहर के कमिश्नर बन चुके हैं और अनगिनत लोग उन्हें अपना आदर्श मानते हैं तो कई लोग उन्हें अपना गॉडफादर भी मानते हैं, क्योंकि कई लोग न सिर्फ़ उन्हें अपना संरक्षक मानते हैं, बल्कि कई स्वयंसेवी संस्थाएँ तो उनसे अपनी संस्था से जुड़े कार्यों के लिए राय मशविरा भी करते हैं। कई युवाओं के तो वो रियल लाइफ हीरो भी हैं। यही जीवन का सत्य है। जी हाँ, यही जीवन का सत्य है। जो अपने कार्य में पूरी निष्ठा से लगे रहते हैं, उन्हें कोई गॉडफादर जीवन में मिले या ना मिले, पर वे एक दिन ज़रूर हज़ारों लाखों के आदर्श अथवा गॉडफादर बन जाते हैं। इसलिए अपने लक्ष्य पर हमेशा केंद्रित रहें और अपने व्यक्तित्व की गरिमा को निखारने का प्रयास जारी रखें। तो आज की कहानी मोटिवेशनल स्टोरी आपको कैसी लगी, एक लाइक करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही बहुत सारी प्रेरक कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।